दोस्तों, इसी वीडियो के माध्यम से मैंने आज जो मेरा लाइव ट्रेड करूंगा वो लाइव ट्रेड का रिजल्ट प्रॉपर लॉजिक के साथ आप लोगों के साथ share करने जा रहा हूं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने निफ्टी 50 का स्पॉट का चार्ट पैटर्न ओपन किया है और इस स्पॉट चार्ट पैटर्न के हिसाब से निफ्टी 50 कितना तेजी से ऊपर की तरफ जा रहा है। दोस्तों, अगर आप निफ्टी 50 का बात करोगे, ये कितना पॉइंट आज ऊपर की तरफ गया है वो भी बता देता हूँ। देखिए अभी ये 178 पॉइंट ऊपर जाके ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों मेजर सिनेरियो है निफ्टी 50 इसी लेवल से और भी थोड़ा ऊपर की तरफ जाएगा, नहीं तो इसी लेवल के आसपास एक कंसोलिडेशन देखने के लिए मिल सकता है। तो देखिए दोस्तों, निफ्टी 50 अभी 10,150 लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है। दोस्तों 10,150 का लेवल निफ्टी 50 के लिए एक रेजिस्टेंस का लेवल बन सकता है। तो देखिए मैंने ये लेवल के आसपास एक रेजिस्टेंस का लेवल ड्रॉ कर लेता हूं। तो दोस्तों अगर मार्केट ये रेजिस्टेंस लेवल को अगर क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाएगा तो इसी लेवल के आसपास हम पुट को राइट करेंगे। लेकिन अगर इसी लेवल से मार्केट नीचे की तरफ आता है और ये 10,100 लेवल को अगर ये क्रॉस करके नीचे की तरफ आएगा तो अभी हम कॉल को राइट करके जाएंगे। और देखिए मुझे ऐसे लग रहा है इसी लेवल से आज थोड़ा सेलिंग आएगा और ये जो गैप बना के मार्केट ऊपर की तरफ गया है, हो सके ये गैप फिल हो जाए। तो देखिए ये जो गैप है ये बेसिकली 10,100 से लेकर 10,000 तक, तो मेजर चांस रहेगा आज ये गैप फिल होने के लिए। तो हम उसके हिसाब से हमारे ट्रेड लेंगे। तो देखते हैं मार्केट पे किस टाइप का मूवमेंट आता है, वो मूवमेंट के हिसाब से हम हमारी पोजीशन बनाएंगे। तो देखिए अगर मार्केट ये 10,100 लेवल से अगर नीचे की तरफ आता है तो हम 10,200 लेवल का जो कॉल होगा उसको राइट करके जाएंगे। तो देखिए 10,200 का कॉल 41 रुपीस के आसपास चल रहा है। और अगर मार्केट इसी लेवल से दोबारा ऊपर की तरफ जाता है तो हम 10,050 का जो पुट होगा 10,050 का पुट को हम राइट करके जाएंगे। तो देखिए 10,050 जो है ये 48-49 रुपीस के आसपास चल रहा है। तो देखते हैं दोस्तों इसी लेवल से मार्केट का मूवमेंट कैसे होता है और ये मूवमेंट के हिसाब से हम हमारी पोजीशन बनाएंगे। देखिए हमेशा सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल को फॉलो करके आपको काम करना पड़ेगा। अगर आप सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल को फॉलो करके प्रॉपरली समझ के काम करोगे दोस्तों मैक्सिमम टाइम आप प्रॉफिट पे ही रहोगे। तो देखते हैं मार्केट का मूवमेंट के हिसाब से हम हमारी पोजीशन बनाएंगे और मैंने जो भी प्रॉफिट या लॉस आएगा आप लोगों के साथ share करूंगा।
देखिए दोस्तों, इसी लेवल से मार्केट कंटिन्यूअसली नीचे नीचे आ रहा है, लेकिन हमको थोड़ा वेट करना है। ये 10,100 का लेवल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल जैसा बिहेव करने वाला है, इसीलिए इसी लेवल के आसपास हम थोड़ा वेट करेंगे। देखिए अगर ये लेवल को मार्केट क्रॉस करके नीचे की तरफ आता है तो इसी लेवल के आसपास हम कॉल को सेल करके जाएंगे। तो ये 10,100 लेवल के लिए हमको वेट करना चाहिए। देखिए दोस्तों, ये लेवल के आसपास इस पे दोबारा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है, लेकिन अभी मार्केट का जो ट्रेंड है ये धीरे-धीरे नीचे जाने के लिए हमको सिग्नल दे रहा है। तो मैंने ये लेवल के आसपास एक बार ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके भी आपको शो कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, मार्केट का ट्रेंड अभी ऐसे धीरे-धीरे नीचे की तरफ जा रहा है। हो सके इसी लेवल के आसपास मार्केट आज थोड़ा साइडवाइज मूवमेंट देने वाला है। लेकिन दोस्तों अगर मार्केट इसी लेवल से धीरे-धीरे ऊपर की तरफ जाएगा, अगर इसी ट्रेंड लाइन को मार्केट क्रॉस करके ऊपर चला जाता है, फिर मैंने ये लेवल के आसपास पुट को राइट करूंगा। लेकिन अभी मुझे कोई भी पोजीशन नहीं बनाना है क्योंकि मार्केट एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। तो जब तक इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है हमको मार्केट को ट्रैक करके जाना है, कोई भी पोजीशन नहीं बनाना है। देखिए दोस्तों, इसी रेक्टेंगल के आसपास मार्केट आके क्लोजिंग दे चुका है और ये 10,100 लेवल से नीचे क्लोजिंग दिया है। लेकिन ये 10,100 का लेवल मार्केट के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल बन सकता है। इसीलिए ये कैंडल कंप्लीट होने तक हमको वेट करना है कि एक्चुअली इसी लेवल के आसपास हमको बाइंग देखने के लिए मिल रहा है या सेलिंग देखने के लिए मिलता है। तो अगर इसी लेवल से बाइंग आ जाएगा तो फिर हम ये लेवल के आसपास कोई भी पोजीशन नहीं बनाएंगे। लेकिन अगर इसी लेवल से सेलिंग आता है और ये कैंडल नीचे आके क्लोजिंग देता है तो हम ये लेवल के आसपास कॉल को राइट करके जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, इसके नीचे ये क्लोजिंग दे चुका है। तो चलिए एक बार वॉल्यूम को भी चेक कर लेते हैं। देखिए वॉल्यूम के हिसाब से अगर आप देखोगे काफी ज्यादा हाई वॉल्यूम आ रहा है, तो इसी लेवल के आसपास मेजर चांस है मार्केट नीचे की तरफ जाएगा। तो हम थोड़ा ये लेवल के आसपास वेट कर लेते हैं। अगर इसी लेवल पे बाइंग या सेलिंग का पैटर्न फॉर्म होता है उसके हिसाब से हम हमारी पोजीशन बनाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल था, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल को मार्केट ऑलरेडी तोड़ के नीचे की तरफ आ चुका है और वॉल्यूम के हिसाब से भी देखिए काफी ज्यादा हाई वॉल्यूम आ रहा है। तो हम ये लेवल के आसपास तो 10,200 का जो पुट है, तो देखिए अभी ये 10,050 के आसपास आ चुका है। तो मैंने 10,150 का जो कॉल है, सॉरी पुट नहीं कॉल है, मैंने कॉल को राइट करने के लिए जा रहा हूं। देखिए 43 रुपीज के आसपास, 44 रुपीज के आसपास ये चल रहा है।
तो देखिए मैंने ये लेवल के आसपास राइट किया है, मैंने मेरी ग्रुप पे भी share कर लेता हूँ। और देखिए दोस्तों मार्केट का ट्रेंड कैसे जा रहा है ये लेवल के आसपास मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अभी मार्केट का ट्रेंड ऐसे ही मूव कर रहा है। अगर इसी लेवल से मार्केट में बाइंग आता है तो हम ये लेवल के आसपास हमारा पोजीशन को एग्जिट कर देंगे, क्योंकि देखिए इसी लेवल से अगर बाइंग आता है तो काफी तेजी से हमको बाइंग देखने के लिए मिलेगा, इसीलिए हम ये लेवल के आसपास पोजीशन को एग्जिट कर लेंगे। अगर मार्केट इसी ट्रेंड लाइन के नीचे ट्रेड करेगा तो फिर हम ये पोजीशन को होल्ड करके रुकेंगे। देखिए दोस्तों ये लेवल के आसपास मार्केट पे सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है और हम इसी लेवल के आसपास कॉल को राइट किए हैं, इसीलिए देखिए हमारा जो पोजीशन है ये पोजीशन 847 के आसपास लॉस दिखा रहा है। तो दोस्तों अगर इसी लेवल से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा और इसी ट्रेंड लाइन को अगर क्रॉस करके मार्केट ऊपर जाके क्लोजिंग देता है तो हम ये लेवल के आसपास हमारा जो भी लॉस आएगा लॉस बुक करके निकल जाएंगे। और आज हम मार्केट के हिसाब से सेकेंड ट्रेड भी लेंगे। तो मैंने ऑलरेडी मेरी ग्रुप पे भी अपडेट कर दिया है कि अगर आज इसी लेवल के आसपास हम लॉस बुक करेंगे तो आज हमारी हम सेकेंड ट्रेड लेंगे। तो देखिए अभी ये लाइन से ऊपर मार्केट ट्रेड कर रहा है, तो देखते हैं इसी लेवल से मार्केट का जो मूवमेंट है ये ऊपर की तरफ जा रहा है या दोबारा नीचे आके क्लोजिंग देता है। तो देखिए कैंडल जो शुरू हुआ है दस बज के छह मिनट के आसपास शुरू हुआ है, तो दस बज के नौ मिनट के आसपास हमको पता चल जाएगा ये कैंडल का क्लोजिंग किसी लेवल के आसपास आ रहा है, तो उसके हिसाब से हम हमारी लॉस बुक करेंगे। तो देखिए अभी ये लॉस 1100 के आसपास चल रहा है, तो देखते हैं मार्केट का मूवमेंट के हिसाब से हम हमारी लॉस बुक करेंगे या इसी लेवल के आसपास होल्ड करेंगे। अगर ये रेड कैंडल फॉर्म करके नीचे की तरफ आएगा तो फिर हम ये लेवल के आसपास होल्ड करेंगे। देखिए दोस्तों ये जो कैंडल है ये कैंडल रेड कैंडल फॉर्म किया है, इसीलिए हम ये लेवल के आसपास होल्ड कर रहे हैं। तो देखते हैं ये नेक्स्ट कैंडल जो फॉर्म कर रहा है ये ग्रीन कैंडल फॉर्म करता है, ये रेड कैंडल फॉर्म करके नीचे की तरफ आता है। अगर ये रेड कैंडल फॉर्म करेगा हम होल्ड करेंगे, अगर ग्रीन कैंडल फॉर्म करेगा हम इसी लेवल के आसपास हमारी लॉस बुक करके निकल जाएंगे। तो देखिए जो पोजीशन चल रहा है 675 के आसपास लॉस दिखा रहा है। और देखिए दोस्तों अगर मार्केट इसी लेवल से ऊपर की तरफ जाएगा और ये जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखा है अगर इसी ट्रेंड लाइन से ऊपर जाके ट्रेड करने लगेगा तो हम ये लेवल के आसपास पुट को राइट करके जाएंगे। तो हम ये लेवल को ट्रैक करेंगे, देखते हैं अगर हम ये पोजीशन पे लॉस बुक करेंगे तो ये लेवल के आसपास 10,000 का पुट को राइट करके जाएंगे। तो दोस्तों मैंने 10,000 का पुट को ये लेवल के आसपास ऐड कर देता हूं।
तो देखिए मैंने टेन थाउजेंड का पुट को भी ऐड करके रख लिया है। देखते हैं मार्केट का मूवमेंट के हिसाब से हम हमारी पोजीशन बनाएंगे। देखिए दोस्तों, मार्केट इसी लेवल के आसपास बुलिश पैटर्न फॉर्म करके ऊपर जाने की सिग्नल दे रहा है, तो हम ये लेवल के आसपास हमारी लॉस को बुक करके निकल जाते हैं। अगर मार्केट एक बार ये ट्रेंड लाइन को क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाएगा तो हम ये लेवल के आसपास टेन थाउजेंड लेवल के आसपास हम पुट को राइट करेंगे। तो ये जो लॉस है हम ये लॉस को बुक कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने ग्रुप पे भी अपडेट कर लेता हूँ, तो ये अभी तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। तो देखिए अभी एग्जीक्यूट हो गया, थर्टीन हंड्रेड के आसपास लॉस हुआ है। मैंने ग्रुप पे भी अपडेट कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मार्केट इसी लेवल से धीरे धीरे ऊपर आने की सिग्नल दे रहा है, इसीलिए हम ये लेवल के आसपास ये लॉस को बुक कर लिए। तो देखिए ये जो लॉस है थर्टीन हंड्रेड के आसपास हम लॉस बुक किए हैं। लेकिन दोस्तों अगर मार्केट इसी लेवल से ऊपर की तरफ आता है और ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करके रखा है, अगर इसी ट्रेंड लाइन को मार्केट क्रॉस करके ऊपर की तरफ आ जाएगा तो हम ये लेवल के आसपास टेन थाउजेंड का पुट को राइट करके जाएंगे। तो हम सिर्फ वेट करते हैं एक बार मार्केट ये लेवल के आसपास आ जाए। देखिए दोस्तों, ये लेवल के आसपास दोबारा मार्केट के लिए एक रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहा है। तो अभी मार्केट का ट्रेंड कैसे मूव हो रहा है वो भी आपको बता देता हूँ। इसी रेंज के अंदर मार्केट अभी मूव कर रहा है। तो देखते हैं मार्केट अगर इसी रेंज को क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाता है तो हम ये लेवल के आसपास कॉल को राइट करेंगे। अगर ये रेंज को मार्केट क्रॉस करके नीचे आएगा तो फिर हम दोबारा एक पुट को राइट करके जाएंगे। तो देखते हैं मार्केट का मूवमेंट के हिसाब से हम हमारी पोजीशन बनाएंगे। देखिए दोस्तों, अभी ये रेक्टेंगल और ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया था, इसी ट्रेंड लाइन को देखिए मार्केट क्रॉस करके ऊपर जाके trading करने लगा है। दोस्तों ये जो कैंडल ओपन हुआ है, देखिए इसका ओपनिंग दस बज के तैंतीस मिनट के आसपास हुआ है। तो दस बज के छत्तीस मिनट के आसपास ये कैंडल का क्लोजिंग होगा। अगर ये ग्रीन कैंडल फॉर्म करके इसके ऊपर जाके क्लोजिंग दे देता है तो दोस्तों हम ये लेवल के आसपास टेन थाउजेंड का पुट को राइट करके जाएंगे। तो देखते हैं इसका क्लोजिंग कैसे आ रहा है। अगर ये ग्रीन कैंडल फॉर्म करेगा तो ये लेवल के आसपास हम पुट को राइट करेंगे। देखिए दोस्तों, ये कैंडल कंप्लीट हो चुका है और ये ग्रीन कैंडल फॉर्म किया है, इसीलिए हम टेन थाउजेंड का जो पी है ये पी को राइट करके जा रहे हैं। तो दोस्तों ये थोड़ा टाइम लग रहा है, पता नहीं क्यों। तो देखिए राइट हो गया, तो मैंने मेरे ग्रुप पे भी अपडेट कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये लेवल के आसपास हम पुट को राइट किए हैं और मेजर सिनेरियो है इसी लेवल से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। और दोस्तों हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा, हम बेसिकली ये लेवल के आसपास स्टॉप लॉस रखेंगे। तो यहाँ पे थर्टी पॉइंट के आसपास स्टॉप लॉस और हमारा फास्ट टारगेट इसी लेवल के आसपास रहेगा। टेन थाउजेंड वन फिफ्टी लेवल के आसपास हमारा first target, second target ten thousand two hundred level को हम लेके चलेंगे। तो मेजर सिनेरियो में देखिए ये जो लॉस हमारा आया है, ये लॉस रिकवर होके भी हमको एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी आ जाएगा। तो देखते हैं हम रूल को फॉलो करके चलेंगे, देखते हैं हमको कितना बड़ा प्रॉफिट या लॉस आ रहा है।
देखिए दोस्तों, इसी लेवल से मार्केट दोबारा नीचे की तरफ आ रहा है, लेकिन मैंने एक बार फ्यूचर का चार्ट ओपन करके आपको मार्केट का वॉल्यूम भी शो कर देता हूं। देखिए मार्केट कंटिन्यूअसली नीचे की तरफ जा रहा है, लेकिन अगर आप उसका वॉल्यूम को देखोगे, देखिए इसका वॉल्यूम भी कंटिन्यूअसली नीचे की तरफ जा रहा है। ये देखिए ये लेवल के आसपास तो मार्केट नीचे जा रहा है और इसका वॉल्यूम भी नीचे जा रहा है, इसलिए मेजर चांस है इसी लेवल के आसपास बाइंग आएगा। और देखिए मैंने यहाँ पे आपको ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करके शो कर देता हूँ, तो देखिए इसी लेवल से बाइंग आने की मेजर चांस रहता है। तो देखते हैं हम मार्केट को फॉलो करके जाएंगे और मैंने यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके आपको शो कर देता हूँ। तो देखिए इसका जो ट्रेंड है ऐसा ही है। अगर ये ट्रेंड लाइन को मार्केट क्रॉस करके नीचे की तरफ आता है तो ये लेवल के आसपास बेसिकली हमको सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए ये रेंज के आसपास मार्केट रुकने का मेजर चांस है और इसी लेवल से दोबारा हमको बाइंग देखने के लिए मिलेगा, इसीलिए हम ये लेवल के आसपास होल्ड करते हैं। देखते हैं अगर मार्केट पे बाइंग आता है तो हम होल्ड करेंगे, अगर इसी लेवल से सेलिंग देखने के लिए मिलेगा तो देखिए ये लेवल के आसपास जो भी लॉस आ रहा है ये लॉस को बुक करके निकल जाएंगे। देखिए दोस्तों, ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया था, इसी ट्रेंड लाइन को ऑलरेडी मार्केट क्रॉस करके नीचे की तरफ आ चुका है। तो दोस्तों सेफ साइड के लिए हम सिर्फ ये लो तक वेट करेंगे। अगर मार्केट ये लो को क्रॉस करके नीचे की तरफ देता है तो हम सेफ साइड के लिए ये जो भी लॉस आ रहा है ये लॉस को बुक करके निकल जाएंगे। अगर देखिए इसका प्रीवियस कैंडल का जो लो है, अगर इसी लो के ऊपर ये ट्रेड करेगा तो अभी हम इस पे होल्ड करके रुकेंगे। देखिए दोस्तों, बार बार इसी लेवल के आसपास सेलिंग का प्रेशर देखने के लिए मिल रहा है, इसीलिए हम ये लेवल के आसपास ये पोजीशन को एग्जिट करके निकल जाते हैं। तो देखिए जो भी लॉस आ रहा है ये लॉस को हम बुक करके निकल जा रहे हैं। तो दोस्तों सेम चीज मैंने मेरी ग्रुप पे भी अपडेट कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये था आज हमारी लाइव ट्रेड। और देखिए आज का लाइव ट्रेड पे 2200 के आसपास ये लॉस आया है। दोस्तों मैंने ये स्क्रीन को एक बार रिफ्रेश करके आप लोगों के साथ share कर लेता हूँ। देखिए स्क्रीन को रिफ्रेश करने के बाद भी ये सेम लॉस दिखा रहा है। मैंने और एक बार स्क्रीन को रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो देखिए स्क्रीन को रिफ्रेश करने के बाद भी ये सेम लॉस इसी लेवल पे शो कर रहा है।